यूपी के बुलंदशहर में एक दुकानदार के खिलाफ ठाकुर ब्रांड के जूते बेचने के आरोप में की गई शिकायत दर्ज। पुलिस ने आरोपी को लिया हिरासत में, बजरंग दल के कार्यकर्ता ने दी थी शिकायत। भारत का रूस से एस चार सौ एयर डिफेंस सिस्टम खरीदना अमेरिका को नागवार, रिपोर्ट में दी प्रतिबंध लगाने की चेतावनी। कोरोना वायरस के बढ़ते खतरे को देख जर्मनी की सरकार ने देशव्यापी लॉकडाउन बढ़ाने का किया ऐलान। जर्मनी की चांसलर एंजेला मार्केल ने इसे लेकर बयान किया जारी। चांसलर एंजेला मार्केल ने इस महीने के अंत तक राष्ट्रव्यापी लॉकडाउन के विस्तार की कही बात। जर्मनी में कोविड 19 की वजह से मरने वालों की संख्या बढ़कर बत्तीस हजार एक सौ सात तक जा पहुँची। भारतीय बाजारों में गोल्ड के भाव में दर्ज की गई तेजी। सोने का भाव इक्यावन हजार रुपये प्रति 10 ग्राम के करीब, तो वहीं चांदी के दाम करीब सत्तर हजार रुपये प्रति किलोग्राम तक जा पहुँचा। मुरादनगर में शवदाह गृह की छत ढहने से 27 लोगों की हुई थी मौत, पुलिस ने आरोपी पर रखा था पच्चीस हजार का इनाम। कोरोना वैक्सीन पर सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और भारत बायोटेक के बीच चल रहा विवाद हुआ खत्म। दोनों संस्थानों ने ही मंगलवार को सही तरीके से कोरोना वैक्सीन पहुँचाने के प्रयासों की कही बात। इसरो के टॉप वैज्ञानिक तपन मिश्रा का दावा, साल 2017 में उन्हें जहर देकर और घर में सांप भेजकर की गई थी मारने की कोशिश। चांदनी चौक में मंदिर गिराए जाने पर हिंदू संगठन भड़के, आप सरकार के खिलाफ किया गया प्रदर्शन। इलाके में बढ़ते तनाव को देखकर भारी तादाद में पुलिसकर्मियों को चांदनी चौक में किया गया तैनात। लगातार तीसरे दिन भी आसपास की सभी दुकानें रही बंद। बर्ड फ्लू की वजह से केरल में अब तक 1700 बत्तखों की मौत, वहीं हिमाचल प्रदेश के पोंग झील अभ्यारण्य में दो हज़ार सात सौ उनतालीस प्रवासी और स्थानीय पक्षियों की मौत। kisan andolan का बयालीसवां दिन आज, किसानों की कल ट्रैक्टर मार्च निकालने की तैयारी पूरी। प्रदर्शनकारी किसान संघों ने खराब मौसम के पूर्वानुमान की वजह से 6 जनवरी यानी आज होने वाले ट्रैक्टर मार्च को एक दिन के लिए टाला। किसानों की मांग पूरी न होने पर 7 जनवरी को दिल्ली के चारों तरफ ट्रैक्टर मार्च निकालने का किया गया ऐलान। किसानों के अनुसार यह 26 जनवरी को होने वाले ट्रैक्टर परेड का होगा ट्रायल। मुरादनगर शमशान घाट हादसा मामले में आरोपी कॉन्ट्रैक्टर अजय त्यागी का बयान, बड़े अधिकारियों को जाता था 30% कमीशन। गिरफ्तार आरोपी कॉन्ट्रैक्टर अजय त्यागी ने बताया कि 55 लाख में उसने लिया था ठेका, साथ ही अफसरों को 16 लाख रुपए दी थी रिश्वत। अमेरिकी और एशियाई बाजारों में गिरावट के चलते आज सप्ताह के दूसरे कारोबारी दिन घरेलू शेयर बाजार गिरावट पर खुला।
नए साल में पहली बार पेट्रोल और डीजल के दाम में दर्ज की गई बढ़ोतरी। पेट्रोल के दाम में 24 से 26 पैसे तो वहीं डीजल के दाम में 24 से 27 पैसे तक हुई बढ़ोतरी। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने भारत दौरा किया रद्द। गणतंत्र दिवस के अवसर पर मुख्य अतिथि बनकर आ रहे थे दिल्ली। ब्रिटेन में दोबारा फैल रहे कोरोना की वजह से लगा लॉकडाउन। पीएम बोरिस जॉनसन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से की बात। लॉकडाउन लगने की वजह से भारत न आने का लिया फैसला। दिल्ली के कई इलाकों में सुबह सुबह भारी बारिश के साथ गिरे ओले। मौसम विभाग के अनुसार हरियाणा के कई जिलों में गरज के साथ भारी बारिश की संभावना। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के अधिकांश स्थानों में भारी बारिश के साथ बर्फबारी की संभावना। इसी बीच जम्मू कश्मीर के कई जिलों में बर्फीले तूफान को लेकर अलर्ट जारी। कोरोना महामारी के बाद बर्ड फ्लू की वजह से केरल में आपदा घोषित। इसी के साथ यूपी, उत्तराखंड, हरियाणा, पंजाब समेत कई राज्य हाई अलर्ट पर। आज दिलजीत दोसांझ मना रहे हैं अपना सैंतीसवां जन्मदिन। फिल्मों से पहले कीर्तन में गाया करते थे दिलजीत दोसांझ। उड़ता पंजाब ने बदल दी थी किस्मत। 230 करोड़ में बिके सलमान खान की फिल्म राधे के राइट्स जी स्टूडियो ने खरीदे। बॉलीवुड एक्टर सैफ अली खान और प्रभास स्टारर फिल्म आदि पुरुष में करीब आठ फुट तक होगी सैफ की लंबाई। फिल्म में स्पेशल इफेक्ट्स होंगे इस्तेमाल। पूर्व भारतीय कप्तान कपिल देव आज मना रहे हैं अपना बासठवां जन्मदिन। अपने शानदार प्रदर्शन से देश को जिताया था पहला वर्ल्ड कप।